रह्मान एरहीम असलाम लेकुम वियर्स कैसे आप लोग कैसे रोजे गुजर रहे हैं सबके हमारे तो अलहम दोलिल्ला बहुत अच्छे गुजर रहे हैं आज मैं आप लोगों से अपनी अफ़तार रूटीन जो है वो शेयर करूंगी तो इसमें सबसे पहले मैं बनाऊंगी द इसमें जी सबसे पहले मैं डालूंगी एक लीटर दूद ये ठंडा है दूद गरम दूद नहीं लेते ठंडा दूद होगा तो अच्छा पनेगा उसके बाद ये 5-6 टेबल स्पून चीनी है ये मैं इसमें डालूंगी अब इसको हम मिक्स करते हैं ये चीनी में इसमें मिक् और ये जी बन जाएगा हमारा जगरदा स्ट्रेइंग तूर सोड़ा ये रमजान में बहुत ही रिफ्रेशिंग है और हमारे घर में तो इनको पसान भी बहुत ज्यादा है ये जी हमारी ज्रेइंग रेडी है अब मैं इसको मिक्स करके अब इसको कवर करके मैं आख दूंगी अब मैं बनाओंगी जामेशिरी वो भी मैं आपको दिखाती हूँ अब एक जग मैं आप जामेशिरी बनाओंगी इसमें सबस्वेले ये मैं एक कप डालूँगी जामेशिरी बिस्मिल्लाहिरसाम रहीम और दो मैं डालूँगी लेमन मिनाहिल को पसंद है इसी लिए यह स्पेशली मिनाहिल के लिए अब यह बना के इसको मैं प्रिक में रफ दूजी ताके थंडा तर्यूज हो सके यह जी रडी है आज अफतारी में मैंने बनाया है चिकन वेजिटेबल सैंडविच इसकी रेसिपी अपलोड मैं कर चुक हुई है और दही बड़े बनाये थे यह भी बहुत ही जबरदस्त बने थे इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर आप सर्च कर सकते हैं आज बच्चों की दादों भी हमारे साथ रोजा अफतार करेंगी इशाल का तो पहले ही अफतार हो जाता है ना अब दौा मांग लें माशालला बच्चों ने भी तक्रीबन सारे रोजे रखे है अब दुराफे ने थोड़े से छोड़े हैं हननान ने तो कोई भी रोजानी छोड़ा और इशाल के तो सारे ही रोजे है इशाल भी दुआ मांग लिया ये जी है जी अफतार टेबल हमारा दूद सोड़ा बनाया था और जामेशीरी अरहम को भी बहुत पसांदा जी अफतारी करना अरहम अरहम ने भी बड़े शोग से इधर रोजा अफतार करना होता है ये जी अफतारी का टाइम हो गया हम रोजा अफतार करते हैं और आप लगों को हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जुरू कीजिएगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा तो दौाओं में याद रखिएगा नेक्स्ट वीडियो तक अल्ला निके बान